तो प्लीज अगर आपको हमारी वीजो पसंद आए तो प्लीज लाइक करिएगा चलिए देज़ेते हैं आज की हमारी वीजियो समय दो सवार का उनके लिए लिए रख्या से उंको बने रहे चार चार तरह की देखने के लिए हमारे में चानल पर बने रहे हैं यह चार आलू को मैस्ट कर लेंगे क्योंकि अपने इस रेच्पी के लिए में आलू की आवाश सकता है तो चलिए आलू ले ले लेते हैं और इसमें डाल देते हैं घी हमारे आलू पर डिपेंड होगा कि आलू में घी कितना लगेगा अगर आपका पहाड़ी आलू है तो उसम हमने तीन स्पून घी डाल दिया है तो इसको हम अच्छे से पकाएंगे यानि आलू को फ्राइ करेंगे गोल्डन ब्राउन करते हुए फ्राइ कर लेंगे तो थोड़ा सा जल्देली बोल रहा है क्योंकि हमें 14-15 मिट में हमें चारो वीडियो तिखानी है आप लोगों को ज कुछ स्फरीमं करते हुए आप को प्राइम कर रहा जाती है तो ँमुष्चर थे का सारा मौश्चर हट जाए इतना ही पकाना है कि इसका मोश्चर सारा हर जाए जो कि हमारे अलुके हलोगों के हलवे आलु को या ये वों की रेस्पी को स्वाद मिले और और उसका सारा मौस्टर निकल जाए तो आप्या समय गया होtoi कि हम बराने जा था रहा है इस तरह से जैसे कि आप लोग की कालवा बनाते हैं तो उसमें भी पहले मौश्चर खतम करते हैं अगर मौश्चर नहीं करते हो वैसे में चीनी डाल देते हैं तो क्या होता है वह बहुत ज़्यादा लिक्विडी हो जाता है जो कि आपको प्रॉब्रम होती है काफी टाइम तक सुखाने म आप आलू के हलवे में आलू का इतना फ्राइङ की दिलिके के बस्त बास दिलिए जगें कि आप छोड़ा है ज्यां वा पर देखके जहां परChat हो जहाँ पर दा जुखा रहांत। desaf sekarang घैने को परेख़ थो ज्यांथ गहता है जो अनुख आप्क अफ्यायं सक्वえてनार की डिक जो पैन है भी छोड़ रहा है तो देख सकते हैं इस तरह से आप चम्मक जिस स्पून से चला रहे हूंगी तो घी आपको ऊपर दिखेगा अलू में तो अब इसमें डाल देंगे चीनी चीनी आप अपने हिसाब से ले सकती हैं कम या ज्यादा मीठा कर सकती है जैसे भी आपको जो आलू है हमारा कितना भी आप मॉइस्ट्र शुखा लेंगे मगर पूरी तरह से मॉइस्ट्र नहीं सूखेगा तो उसी मॉइस्ट्र की वज़ज़ से चीनी मेल्ट हो जाएगी और यह लिक्वीडी हो जाएगा तो देख सकते हैं आलू कहलवा बन चुका है लग बग दे है तो देखिए हमने काजू से सजा दिया है आप चाहें तो आप किसमीज बादाम गरी मदब नारिया कुछ भी आप कर सकती है तो यह अगर रेस्पी आपको पसंद आई हो तो प्लीज कमेंट करिएगा चलिए नेक्स्ट रेस्पी देख लेते हैं अपने साबुदाना की ब इस समय ब्रत में साबुदाना लपक सभी रखते हैं तो इसको हम क्या करेंगे पहले दूलेंगे नहीं इसको गीले कपड़े से साबुदाना को पोस्ट लेंगे जितनी डेस्ट वगरा होगी सब कुछ जाएगी गीले कपड़े से इसके बाद हम फ्राई कर लेंगे यह बुन लेना इस बुनने से गया हुआ आप इस तरह से बनाएंगे आप उस तरह से बहुत यूज हो जाएगा देखिए अब अमेह देखने के लिए कि हमारा यह द्राई मतलब हो गया है बुन गया या नहीं तो इस तरह से आप खलवट्टा ले लें उसमें आप तोड़कर तो देखिए आसानी से टूट रहा है यानि हमारा पाउडर बन रहा है खलवट्टे से खलवट्टे में यह देखिए इस तरह से बिखिए तो बस इसका मतलब है कि हमारे साबुदाना जो है वह अच्छे से फ्राई हो चुका है तो इसको बाहर रख लेंगे अब यह डाल द पका लेंगे गाड़ा कर लेंगे इसकी कॉंटिति में जितना दू devil है गंके उतनी से घ्या घर करके हाफ कर लेंगे तो व बो ले सकते हैं अगर आप दूदही ले। लीकर पाउड़ा गाटे में हमनी च्छी लेगा इस वमने मालाई ले को थढ़ दे लिया हम ढगीं हम यसे नागे जो हम छो झाये कि दूढ करेंगे ऑपने चीनी ओर प्वाल प्सकारम खोङनगा होएँ तो लाइद। अफ था को कि एक लियुअ ऑत रहा है उल्चिनी को पुछा सवीफ आगे तो आपके देगे जैसे ऑक हम उल पाले ने जिसके फिर दोके में तो थे। जिससे कि हम इस पर अपना जमाएंगे तो इस तरह से घी लगा दिया है अब हम एक वैन में चार स्पून घी डाल देंगे और घी मेल्ट होने तक अब इसमें क्या मत् airport अब ल॥कर बस 형 है। गी है। अब उसमा के साबु दाना को अब आएठी última च्रिक में पर देंगे इसे अच्छे से यह देख सकती है। आप डेख सती है। जैसे हम भोजन को भूंते हैं तो इसमें हो गी कि वज़ Happy UK top University तो इसको अच्छे से fry कर लेंगे, बिलकुल गोल्डन करने तख तो देखें, तो आप गया करेंगे, जो हमने दूद और चीनी मेल्ट करके रखी ती उसको हम इसमें सहारा का सहारा आट कर देए यह देखें कि इस तरह से अच्छे से यह देखें मतलब जतना दूद और मलाई तो यह देख सकते हैं इसके हमारा लगग गही छोड़ने लगा है तो आप देखेंगे एक जगह पर एक एक पर इक रखटा कर रहा है। स्वाइब देंगे तो इस तरह से इवन करना है अच्छ जमा देना है तो इस नहीं कोसे इए अच्छे से यहीं तो इस मिठाई को आप कभी भी कहीं भी बना करके खा सकते हैं यह देखी यह देखे कर दे-खिथ तो दस मेंट के रेस्ट होने के रख देंगे क्योंकि ठंडा हो जाएगा ठंडा होने के बाद यह अपने आप सेट हो जाएगा तो यह देखिए आपको थोड़ा थोड़ा सा बिल्कों स्मूथ चिकना नहीं दिख रहा होगा तो यह साबुदाना की बनी हुई है इसलिए कर सकते हैं तो यह देखिए अब आप देख सकती हैं आपको तोड़कर भी दिखाएं यह देखिए कि कि तनी ज्यादा आमेजिंग लग रही है हमारी एक एस विए देखिए एक सॉफ्ट और एक्दम यमी लग रहे हैं देखने में तो यह देखिए भशे हमने ड्राय यह देखिए के साभुदाना की नेक्ष रेस्प भी है तो यह देखें यह देखें एक ले लिया था जिसको हमने 15-20 मिदे बिगो कर रख दिया था, यह देखिए इस तरह से चैसे बिगो दिया था और आप ले लेगे अपना एक प्यान उसमें दाल देंगे 1 ज़ब जो भी ड और आगे इंक्रेडियन्ट देखें तो आप देख सकते हैं थोड़ा सा किसमिस जल्दी फ्राइ हो जाती है और ड्राइफूट को फ्राइ होने में टाइम लगता है थोड़ा सा तो यह एक बाउल डाल दिया है दूद तो यह दूद जो है हमारा बिल्कुल फुल फैट वाला कर दी हम अिसे हम पका लेंगे तो देखें इसे भी हम पका लेंगे तो यह देख सकते त्रहस से चलाते हुए हम पका लेंगे देखेंगी क्व槟्डी में ठोड़ा सा थाआँ तो है कम मान चाम हो गया तो आपका यह एक फूदाना अपना-धिगो चाहा precedent है तो रूद भी ब आपस में चिपके नहीं नहीं बनने लिगा हैं ।। बड़ा साबूदान अच्छे से आगया है। तो बढ़ा गरम हो रहा हैं है। अब इसमें अपनी होती है। टु हम एड़ा करेंगे। एम अब जो रखेंगे। एम पकाना पे 2-3 मुष्पक नमारे तो पकाना कितना हैं, आज हम यह साबुदाना की खीर बना रहा है जो कि आप किसी भी ब्रत में खा सकते हैं बहुत अमीजिंग सी रेस्पी और इस तरह से बना कर खाएंगे ना तो कभी दूसी तरह से बनाना नहीं करेंगे अब इसमें चीन डालेंगे अपने टेस्स के इंसार जैसी आपको मिठी क अब इतना ही ठीक हम रखेंगे क्योंकि यह ठंडा होने के बाद में और भी ठीक हो जाएगा तो यह देखिए चीनी हमारी अच्छे से मेल्ड हो चुकी और यह पक भी चुका असानी से और साबुदाना आप देख सकती है कि बिल्कुल ट्रांस्पेरेंट देखने लगा है अब ऑल déjà अब बुकी तो यह ठीक हो चाना हूँ इता हमें पकाना आए तो यह देख सकते हैं इसस reinstowUDदाना की कीर बनकर तब यह अदिक्थे हैं ऑर आप साबुदाना देख सकते हैं बिल्कूल अच्छे से ट्रांस्पेरेंट दिक रहा है कितनँ अम्यजीन जिरणी खम भी आपना पीनट का हल्वा जो कि बहुत तेस्टी और बहुत यम्मी बनकर आता है देखी सकते हैं कि कि यम्मी लग रहा है देखने पर एक बार बना कर रखने हैं और आप आराम से खाईए दो से तीन दिन खराब नहीं होने वाला कि यह बहुत अच्छा बहुत टेस्टी लगता है पीनट का हल्वा तो चलिए इसे अभी बनाना सुरू कर देते हैं तो यह देख सथे हैं यह देख सेज़ाए यह ले लिए पीनट यह तो इसको रोश्ट कर लेंगे ड्यरुश करेंगे तो यह देखिया इस तरश रह से इसे रोस्त होने लगी है तो इसी तरह से रोस्त करने करना जबूरी है जिससे कि इसके कच्छे पन का फ्लेवर निकल जाता है पड़िया रोस्त हो गई है इनका निकाल दिया है थोड़ा से वीडियो जल्दी बना रहे हैं क्यों कि 15-15 में चारगी चारो वीडियो दिखानी है तो इस प्रेवर निकल के लिख दे हैं छीनी चीनी एक हार यह बहुत डौन निकल से बिखे जाता है अब यह दे कि अगए चीनी चीनी क्या करना है यह देदे यह यही देख कर देंगे आँ अब अब डाल देंगे देखिए यह ड़िग लिगे घिया है आफ सर्विंग स्पून अगर आपके पास दूद्ध है तो आप दूद्ध को पकाना पड़ता है काफी समयता है अगर आप कास है आप दूद्ध तरहें हम इचल दूद्ध बहुत बगाना पकाना पड़ जड़े अब पाना पाना जिए ठापना है तो पीनेट में यह तो अख हा नमत फूल रही है समय हमारी निकलने तक हमें हल्वा बनाना होता है और अगर हमारी चार की चारो रेस्पी आपको पसंद आए तो लाइक, सस्क्राइब एंड शेयर के लिए का मिलते नेक्स टें नेक्स्ट रेस्पी सब्बाएं